हाय एवरीवन, कैसे हो आप? बहुत सारे स्टूडेंट्स, बहुत सारे तो नहीं कहूँगा, लेकिन हाँ कुछ स्टूडेंट्स के कमेंट्स आ रहे थे कि सर railway में Accountant की जो जॉब होती है उस पर एक डिटेल वीडियोस बना दीजिए। दोस्तों आपको पता है Accountant एक ऐसी, एकमात्र ऐसी पोजीशन है, एक ऐसी जॉब है जो हर फील्ड में ज़रूरत पड़ती है, चाहे कोई सरकारी डिपार्टमेंट हो या कोई प्राइवेट डिपार्टमेंट, कोई कंपनी हो या कोई ऑफिस हो, सब जगह Accountant की ज़रूरत पड़ती ही पड़ती है। तो railway में भी Accountant की ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि हर एक रेलवे स्टेशन पर आपको पता है कि टिकट से इनकम होती है और, और भी जो चालान वगैरह कटते हैं उससे इनकम होती है, एक्सपेंसेस भी होते हैं, तो उसके लिए day book, journal, account, ledger ये सब मेंटेन करने पड़ते हैं। उसके अलावा जो एम्प्लॉयज़ हैं वहाँ के, उनकी पेंशन, उनकी सैलरी, इन सब का हिसाब किताब कौन रखता है? Accountant. और Accountant की भी अलग अलग जॉब होती है, मतलब अगर आप जूनियर लेवल पे काम करोगे तो आपके प्रमोशन छः लेवल तक होंगे। तो पहले मैं आपको कुछ पोस्ट बताता हूँ, उसके बाद बात करेंगे डिटेल की। Railway में Accountant बनना बहुत ईजी है, बस आपका थोड़ा सा आपको टाइपिंग आनी चाहिए और आपको यहाँ पर बेसिक नॉलेज होनी चाहिए railway में जो एग्ज़ाम होता है। एनटीपीसी सभी जानते हैं इसके बारे में। तो सबसे पहले जो पोस्ट होती है वो है account clerk typist, account cum clerk typist. यहाँ पे जो Accountant होता है जूनियर होता है सबसे, इसको कोई भी काम दे सकते हैं। टिकट का काम दे दिया कि आप टिकटिंग कर रहे हैं, यानी कि जो विंडो पे बैठे हैं आप, जो भी आ रहे हैं उसको टिकट दे रहे हैं, उसके लिए कंप्यूटर आपको आना चाहिए। एक टाइपिंग आपको, आपने देखा होगा जब आप कभी विंडो पे टिकट लेने गए हो railway पे, तो वो बंदे बहुत फास्ट वो अपना कीबोर्ड चलाते हैं, it means कि उनकी टाइपिंग अच्छी है। तो अकाउंट कम टाइपिस्ट की जॉब होती है जो आफ्टर ट्वेल्थ होती है। इसमें एक और जॉब मैं बताऊंगा जो है जे ए ए, यानी कि जूनियर Accountant असिस्टेंट। जो जूनियर Accountant असिस्टेंट है उसकी मैं बात करूंगा आज। उसमें और अकाउंट कम क्लर्क में, कम टाइपिस्ट में एक ही फ़र्क है कि यहाँ पर टाइपिंग का टेस्ट होता है और जे ए ए में टाइपिंग का टेस्ट नहीं होता, ठीक है। तो यहाँ पर जो पोस्ट की बात करूँ तो आइए डिटेल में चलते हैं। पहली जॉब है जिसके बारे में बात कर रहा हूँ, after twelfth junior Accountant assistant 2023 में इस साल वैकेंसीज निकलने वाली हैं। पोस्ट डिटेल, अप्लाई सब कुछ बता दूंगा, उसमें बस थोड़ा इंतजार करना पड़ेगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जब भी इसकी इन्फॉर्मेशन आए और मैं आपको जो हूँ एग्जिट बता सकूँ। अब सबसे पहले आप यहाँ पर देखिए, railway रिक्रूटमेंट बोर्ड आरआरबी की तरफ से वैकेंसीज निकली है। 20 जनवरी को लास्ट अपडेट आई थी इसकी, ठीक है। जब भी फॉर्म निकलते हैं 30 दिन का टाइम आपको मिलता है, 30 दिन तक आप यहाँ पे भर सकते हैं। उसके लगभग आफ्टर टू मंथ आपका यहाँ पर एग्जाम्स होता है, उससे आप बेनिफिट ले सकते हो, ठीक है। आगे चलते हैं। अब इस पोस्ट की अगर मैं बात करूँ तो एलिजिबिलिटी की बात कर लेते हैं पहले। एनी ट्वेल्थ पास आउट यहाँ पे अप्लाई कर सकता है। एज होती है 18 से 30 साल, यानी कि मिनिमम एज 18, मैक्सिमम एज 30 साल। 18 से 30 वाले यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। बाकी आपको पता ही है S T, S T, S C, S T, O B C होने पर आपको रिलैक्सेशन मिल ही जाता है एज में, ठीक है। आगे चलेंगे तो यहाँ पर सैलरी की बात कर लेते हैं। आप, मुझे पता है आप सबसे पहले सैलरी पूछोगे, तो चूंकि ये जूनियर लेवल की जॉब है तो यहाँ पर सैलरी, स्टार्टिंग सैलरी बीस बाईस हज़ार मानकर चलिए, बट मुझे लगता है अब तो शायद डेवलप हो चुकी है, पच्चीस छब्बीस के करीब होगी। दूसरा बेनिफिट आपको ये मिलता है कि हर दीपावली पे सेवेंटी टू डेज़ का आपको यहाँ पर सैलरी मिलती है दीपावली बोनस के तौर पर। उसके अलावा आप और आपकी फैमिली को railway में पास मिलता है जिसमें वो फ्री टिकट्स, उनका कोई चार्ज नहीं होता। एक साल में एक या दो ट्रिप शायद एसी के होते हैं, बाकी जनरल में स्लीपर में आप बिना टेंशन रिजर्वेशन मतलब जा सकते हैं, ठीक है, जनरल वगैरह में। अब दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं इसके अलावा प्रमोशन की। जब आप एक जूनियर अकाउंटेंट असिस्टेंट बनते हो तो उसके बाद आप किस किस पोस्ट पर प्रमोशन ले सकते हो। उसके बाद मैं बात करूंगा यहाँ पर सिलेबस की, एग्ज़ाम पैटर्न की, इंटरव्यू की और कैसे आप इस एग्ज़ाम को क्रैक कर सकते हो। तो चलिए प्रमोशन की मैं बात करूँ तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे there is a lot of options to do. सबसे पहला है आपके लिए जे ए के बाद अकाउंटेंट असिस्टेंट, क्योंकि आप जूनियर हो, उसके बाद आप सीनियर अकाउंट असिस्टेंट बन जाओगे। फिर आप जूनियर अकाउंट ऑफिसर बनोगे, senior account officer, deputy chief account officer, additional finance adviser, chief account officer और chief account officer financial adviser. ये टोटल सेवन पोस्ट होती हैं जिसमें रिटायरमेंट तक पहुंचते पहुंचते सीनियर पोस्ट पे तो आप पहुंच ही जाओगे। प्रमोशंस के लिए यहाँ पर एज, जैसे आपने चार साल की जॉब कर ली, आपको एक प्रमोशन दे दिया जाएगा, फिर चार साल की जॉब होगी, नेक्स्ट प्रमोशन। आपको एक्सपीरियंस के बेसिस पे यहाँ पर प्रमोशन मिलता रहता है। प्रमोशन के एज यूजुअल थोड़े बहुत एग्जाम होते हैं जो आप यहाँ पे दे सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पे <clears throat> अप्लाई करने के बाद मेन बात आती है, चलिए एग्ज़ाम पैटर्न वगैरह की, तो उसमें बात करूँगा। अभी मैं वर्क देख रहा था यहाँ पर कि भाई क्या क्या वर्क होता है, पूरी एक पीडीएफ लॉन्च की हुई है एक बड़े इंस्टीट्यूट ने कि एक अकाउंटेंट की railway में क्या क्या फंक्शंस होते हैं। तो मैं वो पढ़ रहा था, सारी चीज़ें यही डिस्क्लोज हो रही थी कि यहाँ पे देखो बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे रूल्स वगैरह है, इंटरनल चेकिंग वगैरह है, वो सब आपको देखनी होती है, टिकटिंग का कलेक्शन है आपके चलान्स वगैरह का हुआ, खर्चा, ये सब आपको बनाना होता है, डे बुक हो गया, देख सकते हो, financial section, administration section, provident section, pension section, booking section, budget section, expenditure section, inspection sections, receipt and record sections, और ये सारे सेक्शंस एक अकाउंटेंट को देखने होते हैं अगर वो railway में जा रहा है। लास्ट बात करते हैं, चलिए इनके एग्ज़ाम में क्या कुछ आएगा, क्या क्या हमें ध्यान रखना होगा। तो आपको सभी को पता है एनटीपीसी का कोई भी सिलेबस आप जाके चेक कर सकते हो, ठीक है, आपको गूगल पर मिल जाएगा। तो दोस्तों तीन स्टेप में आपका सिलेक्शन प्रोसेस रहता है। सबसे पहले आपका एक रिटन एग्जाम होगा, उसके बाद आपका पर्सनल इंटरव्यू होगा, उसके बाद आपका document verification and you will be select as a account assistant, junior account assistant. अब यहाँ पे एग्ज़ाम देने के बाद एग्ज़ाम में पहले बात कर लेते हैं क्या क्या रहेगा।
ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होते हैं, ओबीटी होता है, यानी कि आपको सभी को पता है। और इसमें आप कंप्यूटराइज एग्ज़ाम होता है आपका, आपको सेंटर पर जाके एग्ज़ाम देना है। इसमें जो ड्यूरेशन रहती है उसमें आपको एग्ज़ाम कंडक्ट करना होता है। इंग्लिश आती है 25 क्वेश्चंस, हिंदी आती है 25 क्वेश्चंस, जीके आती है 25 क्वेश्चंस, जीएस आती है 25 क्वेश्चंस, मैथ के 25 और कंप्यूटर के 25। ये इसका पहला पेपर है, ठीक है, यानी कि जो वन रिटर्न एग्ज़ाम होता है, ठीक है, उसमें आपको डेढ़ सौ मिनट मिलते हैं, यानी कि लगभग ढाई घंटे में आपको एग्ज़ाम कंडक्ट करना होता है। जबकि आपको पता होगा बैंक में दो घंटे मिलते हैं, 120 मिनट, यहाँ पे ढाई घंटे मिलते हैं। तो ये अच्छी बात है क्योंकि यहाँ पर क्वेश्चंस भी ज़्यादा हैं वहाँ से, ये चीज़ आपको समझनी होगी। नेक्स्ट जो एग्ज़ाम पैटर्न है सेकंड पेपर का, उसमें आपको उसमें आपको यहाँ पर बिजनेस मेथड, क्योंकि आप कॉमर्स से रिलेट थोड़ा बहुत होना चाहिए, क्योंकि मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि कॉमर्स वाले बच्चों को तो फ़ायदा मिलने वाला है इसमें। रीज़न यही है कि यहाँ पे थोड़ा सा अकाउंट की नॉलेज भी आपको होनी चाहिए। तो accountancy, audit, Indian economy, civil और बिजनेस मेथड, इसके क्वेश्चंस आते हैं। ये आपके सामने रहेगा डेढ़ सौ मिनट। तो बस ये सब करने के बाद सिलेबस आपके सामने है, वो ही ऑर्डिनरी सिलेबस जो आप गूगल से कहीं भी दे सकते हो। इंटरव्यू दोनों एग्ज़ाम होने के बाद ये माना जाता है कि railway के इंटरव्यू इतने टफ नहीं होते। अगर मैं कंपैरिजन करूँ बैंक के इंटरव्यू से, कंपैरिजन करूँ मैं आपका सीजीएल के इंटरव्यू से, तो railway का interview as compare to other easy कर दिए गए हैं। और कुछ ही पोस्ट में इंटरव्यू है railway में, कुछ में अब है भी नहीं। तो ये थी सारी जानकारी। आई होप आप आज की इस जानकारी से सेटिस्फाई हो। अगर आपको भी इस तरह की और जानकारी चाहिए और डिटेल्स चाहिए तो फॉलो मी ऑन Instagram, और आप सिंपल सा फॉलो कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।